हाई दोस्तो इए-4 चानल में आपका स्वागत है दोस तो आज का वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे अपने मोबाल में इंस्टा अप्लिकेशन को ओपिन करेंगे यह में हमारे पास इंस्टा अप्लिकेशन है इसे हम ओपिन कर लेते हैं तो जैसे आप ओपिन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से आपको अगर आप home page पे रहते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको interface मिल जाएगा अब आपको अपने account में आने के लिए यहाँ पे icon मिल जाएगा आदमी का इस पे आपको click करना है और आप अपने account में आ चुके हैं उसके बाद यहाँ पे तीन line है इस पे आपको click करना है क्लिक करने के बाद setting वाले option पे आपको आ जाना है और जिससे आप यहाँ पे आएगे तो आपको इससालों उस तरीकी से बेज़ उपिर होता है तो आपको यहाँ पे security वाले option क्लिक कर देना है जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे पासवर्ट का आप्शन मिल चुका है हम यहाँ पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर रहा है कि आपका करान पासवर्ट क्या है बतलब अभी का password और यहां पे आपको current password वो होता है जो पुराना password होता है sorry और उतके बाद यहां पे new password अभी जो बनाएंगे उसके बाद अगर आपके पास पुराना password नहीं है तो आपने खो दिया है अब आपको क्या करना है यहां पे आपको आप जादा सोचना नहीं है यहां पे आपको एक option मिलता है forget your password यह वाला option आपको क्लिक करना है तो यहां पे हम क्लिक करेंगे तो आपको यह number दीखा जाजा रहा है इस पे code आएगा तो चलिए हम यहांपे OK कर देते हैं अगर आपके दुस्त्य मोबायल में लगा हूए है तो वह मोबायल आप अपने हाइए कोड का यहthyः हमें मेशस अप्लिकाशन को आप ऑपन करना हैं में message application अपने फोन में ढूनूंगा तो यह मिल चुका है अब message application open करेंगे अब यहां पर हमें research करने का option दिया है इस पर किलिक करेंगे link पर और उसके बार ब्राजर वारे option में हम चले जाएंगे कुछ इस तरीके से अब यहां पर आपको बना लेते हैं तो यहां पर हम अपना नाम आपका जो भी है वह आप यहां से नाम के साथ का प्राज वाल और उसमें नमबर मिक्स करकर मजबूत नमबर बनाएंगे password उसके बाद यहां पर पासवर्ट पर किलिक कर देजिए दोरों में कभी इन फ्यूजर अब भूल जाते हैं तो आपको मिल जाएगा तो इस तरीके से आप अपने इंस्टाग्राम का पासवर्ट जो है वह असानी से चेंड कर लिये हैं दोस्तों वीडियो को लाइक करना शेयर करना